हेलो एवरीवन, सुप्रभात सभी को। स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, बहुत बड़ी अपडेट आप लोगों के समक्ष यहाँ पे खुलासा किया है स्वयं शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी ने। जी हाँ, और आप लोगों की जो मन की प्रक्रिया है या मन की जो बात है, उन्होंने सीधे और साफ-साफ शब्दों में इतने बड़े मंच से उस बात को कह दिया जो कहीं ना कहीं बहुत शर्मनाक बात हो सकती है शिक्षा विभाग के लिए। उन्होंने तार-तार कर दिया एक एक चीज़ स्पष्ट तरीके से। ऐसे शिक्षा मंत्री हों तो देश की सुशासन व्यवस्था, शिक्षा विभाग बहुत अच्छे तरीके से चल सकती है। इसके बारे में बातचीत करेंगे और इक्यावन हज़ार पुलिस भर्ती प्रक्रिया के बारे में बातचीत करेंगे जो जल्द आपकी शुरू होने वाली है। उनहत्तर हज़ार भर्ती गंभीर चर्चा हो सकती है, शिक्षा मंत्री का ये बयान है, बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो पूरा पेशेंसफुली देखिएगा और अपनी बात रखने की कोशिश करिएगा कमेंट सेक्शन में। तो चलिए देर की इस बात की वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप लोग, सबसे गंभीर मुद्दा आज सबके समक्ष है। हालांकि ये चीज़ दबी हुई थी, लेकिन इन्होंने उजागर किया जो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है, और इसलिए उजागर किया क्योंकि ये खुद एक शिक्षक रह चुके हैं। यहाँ देखेंगे, बीएसए ने मुझसे भी मांगी थी घूस, बेसिक शिक्षा मंत्री। ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है शिक्षा विभाग के ऊपर, अधिकारियों के क्रियाकलाप के ऊपर, कि सारा चीज़ बस घूस से, भ्रष्टाचारिता से ही चलता आया है और चल रहा है, जिस पर लगाम लगाने की कोशिश इनकी रहेगी। इन्होंने स्पष्ट बात की है कि मुझे जब शिक्षक नियुक्ति कर लेनी थी, क्योंकि ये भी एक बीडीसी प्रशिक्षु रह चुके हैं, इनको जब नियुक्ति प्रक्रिया की बात की गई थी तब बीएसए ने इनसे घूस मांगी थी, इन्होंने स्पष्ट कहा है। तो यहाँ देखिए, बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने रविवार को गोरखपुर में यह कहकर सबको चौंका दिया कि विद्यार्थी जीवन में वह भी भ्रष्टाचार के शिकार हुए थे। तब बीटीसी में प्रवेश नौकरी की गारंटी होती थी। उस दौर में रमेश कुमार नाम के एक बीएसए ने उनसे घूस मांगी थी। उन्होंने कहा कि वह अपने कार्यकाल में परिषदीय विद्यालयों की छवि ऐसी बना देंगे कि वहाँ संपन्न लोग भी अपने बच्चों को पढ़ाना चाहेंगे। भी बहुत पॉजिटिव थॉट प्रोसेस है इनका। मैं उम्मीद करता हूँ कि इनकी सारी मनोकामनाएं, जो भी चीज़ ये सोच के आए हैं, वैसा शिक्षा विभाग में गुणवत्तापूर्ण परिवर्तन जरूर करें। आगे इन्होंने कहा है कि उन्होंने कहा है कि परिषदीय विद्यालयों के पंचानवे प्रतिशत शिक्षक किसी भी कॉरपोरेट विद्यालय के शिक्षकों से ज़्यादा योग्य, मेहनती और ईमानदार हैं, लेकिन वे इस व्यवस्था में खुद को मजबूर पाते हैं। ये बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है कि विद्यालय के शिक्षकों से ज़्यादा कॉरपोरेट जो आपके प्राइवेट स्कूल्स हैं उनके शिक्षक की जो योग्यता है उनसे कहीं ज़्यादा योग्य हैं, मेहनती और ईमानदार हैं। इन्होंने पहली बार कोई मंत्री है या कोई शिक्षा विभाग का कह सकता हूँ कि मंत्री है, शिक्षा मंत्री स्वयं, जिन्होंने ये बात स्पष्ट की है, शिक्षकों के फेवर में बात की है, कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव और सकारात्मकता को प्रदर्शित करता है।
और इन्होंने मजबूरी की उनकी भी बात की, कहीं ना कहीं इसमें बदलाव की इनकी सोच है, बहुत अच्छी सोच है। वह वैष्णवी लॉन में अखिल भारतीय विद्या विद्यार्थी परिषद द्वारा आयोजित अभिनंदन समारोह में बोल रहे थे। बहुत अच्छी बात की इन्होंने। बेसिक शिक्षक भर्ती में सत्यापन प्रक्रिया बदलेगी, इन्होंने ये बात कही है। बेसिक शिक्षा भर्ती में सत्यापन की प्रक्रिया बदलेगी, नई प्रक्रिया में फर्जीवाड़ा रोकने के फुल प्रूफ इंतजाम होंगे। ये बातें बेसिक शिक्षा मंत्री राज, राज्य मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने रविवार को हिंदुस्तान से कही। सर्किट हाउस में विभागीय अधिकारियों की बैठक के बाद डॉक्टर द्विवेदी ने हिंदुस्तान से बातचीत में कहा कि विभाग में एक भी फर्जी शिक्षक नौकरी नहीं कर सकेगा। तो ये अच्छी बात रही है। हालांकि इसमें ये पॉजिटिव चीज़ें देखने को मिल सकती हैं उनहत्तर हज़ार भर्ती विशेषता में, क्योंकि जो ये आ, कई लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, ये इसलिए ये इस न्यूज़ को आप लोगों के समक्ष रखने की ज़रूरत पड़ी मुझे कि सर अभी जो लोग, कुछ लोग दस नंबर पाए होंगे, बारह नंबर पाए होंगे, इतनी लंबी प्रक्रिया चलेगी कि उन वो फर्जी तरीके से अपने नंबर बढ़वा के एक सौ दस, एक सौ बारह कर लेंगे। तो इस पर कहीं ना कहीं शिक्षा मंत्री का ये जो बयान है कहीं ना कहीं बहुत कारगर होगा। और रही बात आपकी इन नंबरों के बढ़ने की, तो वो बहुत पहले ही लीगल टीम बार बार अपडेट लेती है, पीएनपी से जायजा इस चीज़ का लेती है, वो फुल प्रूफ लॉकर में अपना सुव्यवस्थित है, उसको कोई भी टच नहीं कर सकता, इस बात की गारंटी ली गई है उनसे। हालांकि इस पर कोई भी ऑब्जेक्शन ना हो, इस पर कोई भी हाँ सवालिया निशान ना उठा सके, इस वजह से शिक्षा मंत्री काफ़ी ज़्यादा तेज़ तर्रार तरीके से पूरी आ, कह सकते हैं संगठन को पूरा निर्देश देते हुए, क्योंकि इनकी बातें से ही झलकता है, जब से इन्होंने पदभार ग्रहण नहीं किया तब से इन्होंने सारी चीज़ें स्पष्टता अपने समक्ष और अधिकारियों की मीटिंग जैसे ही संपन्न हुई, इनकी आ, कह सकते हैं कि इनका जो शपथ समारोह है जैसे सब कंप्लीट हो उसका तुरंत अधिकारियों की मीटिंग लेना, उनहत्तर हज़ार भर्ती के अभ्यर्थियों से, लीगल टीम से सबसे मिलना, सबसे स्पष्ट बातें करना कि सबके साथ न्याय होगा। हालांकि इसमें से आपकी न्यायिक प्रक्रिया है, जो न्यायिक प्रक्रिया में वो हस्तक्षेप बिल्कुल भी नहीं कर सकते ना, उनका अधिकार क्षेत्र है वहाँ पे, लेकिन उनकी तरफ से जो बन पड़ेगा, जो शिक्षा एज अ शिक्षा मंत्री वो ज़रूर ये करके दिखाएंगे। और ऐसा ही कुछ उनहत्तर हज़ार भर्ती के बारे में इन्होंने स्पष्टता कहा है कि भर्ती प्रक्रिया में विलंब हो रहा है क्योंकि न्यायिक प्राधिकरण के अंतर्गत आ रहा है, लेकिन उसमें जो सरकार का रोल है वो बहुत ज़्यादा अहम है और निर्णायक रहेगा इस हफ्ते या जब भी ये डेट लगने वाली है। वैसे हालांकि ये चीज़ फिक्स्ड है, अब कॉज लिस्ट का जो फेर हेर फेर है जो चीज़ें हैं, लेकिन ये मैंने कल भी बताया था, बहुत पहले बता रहा हूँ, बार बार इस चीज़ को लेकर मैं बोलना नहीं चाहता ना, आपको मानसिक संकीर्ण के अंतर्गत रखना चाहता हूँ। आपसे स्पष्ट जो बातें रहती हैं वो एक ही वीडियो के माध्यम से बता देता हूँ। कई डिफरेंट वीडियोस बनाने की मुझे ज़रूरत नहीं है, ना मैं चाहता हूँ आप लोगों को परेशान करना। तो ये स्पष्ट तरीका है कि भर्ती प्रक्रिया संपन्न होगी और निर्णायक रहेगी इस हफ्ते कह सकता हूँ, या कह सकता हूँ कि जो डेट लगेगी उसके अंतर्गत। हालांकि सारी चीज़ें डिपेंडेंट हैं सरकार के पक्ष के ऊपर, एजी के आने के ऊपर और अगली रेगुलर डेट मिलने के लिए एडिशनल के अंतर्गत केस जाने के अंतर्गत। तो ये तीन चार चीज़ें जो स्पष्ट हैं, लेकिन सरकार का जो ढीला रवैया है कहीं ना कहीं बेसिक शिक्षा मंत्री के बयान के बाद, उनके क्रियाकलाप के बाद, उनके तेज़ तर, तरह तरीके से जो स्पष्ट चीज़ें आ रही हैं उसके संबंध में ये कह सकता हूँ कि चीज़ें सुलझेंगी और बहुत अच्छे से सुलझेंगी। हालांकि ये सारी चीज़ें डिपेंडेंट करती हैं क्योंकि अभी तक तो हम इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा आश्वस्त नहीं हो सकते, न अपना ढीला रवैया हम लोग भी अपना सकते हैं। जो तेज़ है रवैया वो होना चाहिए लीगल टीम की तरफ से भी, और जो अगर लीगल टीम आह्वान कर दिया अभ्यर्थियों को एकजुट होने के लिए, तो आप लोग भी, आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है, एक व्यक्तिगत जिम्मेदारी बनती है एक एक लोगों की कि वो अपनी तरफ से सहयोग प्रदान करें फिजिकली रूप से वहाँ पे पहुँच कर। So this was the video for उनहत्तर हज़ार, और ये चर्चा रही उनहत्तर हज़ार के बारे में। अब बात करते हैं पुलिस भर्ती, इक्यावन हज़ार पुलिस भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू होने की बात की जा रही है, उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्पष्ट लिखा हुआ है कि यूपी में इक्यावन हज़ार पुलिस कर्मियों की भर्ती जल्द, सीएम का ऐलान है। कालपी में सीएम ने पुलिस प्रशिक्षण विद्यालय का किया उद्घाटन, कहा सरकार के प्रयासों से लोगों में पुलिस की छवि बदली। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि यूपी में जल्द ही इक्यावन हज़ार पुलिस कर्मियों की भर्ती होगी, इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। लेकिन उनसे ये कोई प्रश्न नहीं पूछा कि भैया आप नई नई भर्तियाँ लेते आइए, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग फॉर्म भरते रहेंगे, आपके खजाने में पैसा जाता रहेगा, कोई भी परेशानी नहीं है हमको। लेकिन जो भर्ती प्रक्रिया रुकी है, न्यायिक प्राधिकरण के अंतर्गत पहुंच जाती है, उसका निस्तारण के ऊपर आप बोलते क्यों नहीं, ये सबसे बड़ी बात है। उसका निस्तारण कर, क्योंकि जैसे अगर मैं शिक्षा विभाग की बात करूं तो लंबित भर्तियां हैं 2011 से लेकर कई भर्तियां जैसे बहत्तर हज़ार भर्ती है, बारह हज़ार चार सौ साठ भर्ती है, उनतीस हज़ार भर्ती है, अड़सठ हज़ार पाँच सौ रिमेनिंग भर्तियाँ हैं, उनहत्तर हज़ार पूरी भर्ती है। तो ये भर्ती प्रक्रियाएँ पूरी संपन्न क्यों नहीं होंगी इस पर, और पिछली पुलिस भर्तियाँ जो हैं वो पूरी तरीके से कब संपन्न होंगी, इस पर थोड़ा सा आप गौर दीजिए। ये सबसे बड़ा प्रश्न होना चाहिए। नई भर्तियाँ ले आइए, कोई दिक्कत नहीं है, आप लाते रहिए, लेकिन वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाए उस पर भी तो विशेष ध्यान देना चाहिए ना। आगे इन्होंने कहा है कि सरकार बनने के बाद पुलिस विभाग में पचहत्तर हज़ार नियुक्तियाँ कर चुके हैं। अब वो न्यायालय में कर चुके हैं कि अपने किताबों में पेज लिस्ट में बना चुके हैं, वो उन्हीं को पता होगा बहुत बेहतर तरीके से। सरकार विभाग को हाईटेक बनाने का प्रयास कर रही है। उरई के कालपी स्थित मंगरौल में रविवार को 300 करोड़ की लागत से तैयार कर हो रहे पुलिस प्रशिक्षण विद्यालय के उद्घाटन पर सीएम ने कहा कि जब उनकी सरकार बनी थी तो प्रदेश में डेढ़ लाख पद पुलिस विभाग में रिक्त थे। सरकार ने तत्परता दिखाते हुए इन्हें भरने का काम किया। उन्होंने कहा कि सवा दो सालों में तीन बड़े आयोजन, प्रयागराज में कुंभ, पंद्रहवें प्रवासी भारतीय सम्मेलन और लोकसभा चुनाव में बेहतर पुलिसिंग देखने को मिली। इससे पुलिस के प्रति समाज की सोच भी बदली है और मुख्यमंत्री ने कहा यूपी में तेईस करोड़ जनता की सुरक्षा व्यवस्था पहले से सुदृढ़ हुई है। बहुत अच्छी बात है, आपकी बात हम सर्वसम्मत सहमत हैं, लेकिन जो भी भर्ती प्रक्रिया है उसको ससमय पूर्ण कराने की भी जिम्मेदारी आपके ऊपर है, उसकी बात कहीं नहीं आप करते हैं, उसको आपको करना चाहिए। और आखिर में यहाँ पे न्यूज़ है, सीएम ने दिया है सकारात्मक सहयोग का आश्वासन। सीएम से मिले अधिवक्ता, हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के प्रतिनिधित्व मंडल ने किया मुलाकात। अधिकरण की स्थापना प्रयागराज में करने की मांग रखी गई है, जो आपका लगातार चल रहा था, जो धरना प्रदर्शन है उसकी वजह से कई दिन कामकाज ठप रहा, उसको लेकर आश्वासन मिला है कि जो चीज़ें होंगी वो सहयोग का आश्वासन दिया गया है और जल्दी उसका निस्तारित हो जाएगा। यानी कि आने वाले समय में आ, काम जो है वो रुकेगा नहीं, भर्ती प्रक्रिया का जो भी केसेस हैं वो जल्द से जल्द निस्तारित होने की कगार पे हो सकते हैं, ये आश्वस्त किया गया है मुख्यमंत्री जी के द्वारा। So this was all about. लेकिन बस मेरा इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के समक्ष प्रदर्शित ये करना है कि प्रश्न अपने अंदर रखें और जितना ज़्यादा हो सके प्रश्न को टैकल करें, प्रश्न पूछने की कोशिश करें, एकजुटता बनाएं, क्योंकि बहुत अभ्यर्थी हैं जो लगातार अपनी ग्रुपिंग कर करके हर मंत्री से पूछते हैं बात, ये अपनी बात रखते हैं। हालांकि इनके संज्ञान में पहुंचती है कि नहीं पहुंचती है वो अपने आप में अलग बात है, लेकिन अपनी तरफ से कोई भी कार्य छोड़िए मत, अपनी तरफ से सारी प्रक्रियाएं को आप पूर्ण करते रहिए। सो सभी को बहुत बहुत बधाई कि आप लोग एकजुट रहेंगे तो आपकी नियुक्ति सुनिश्चित है। धन्यवाद।